चेप्टर ग्यारा जो भी सोचे कम साड़ा है मिठा माख्यूं कुबाची विच आके देखे कट्टे एक दियूं कुबाची दस्तकारी हुते उक्रेशब्द मैं गुलाम कवता अपनी दा उफ सारा सारा दिन चुक्या सत्रां ते मैं खून पसीनना एक करां पर मालक कवता ले एवी कुझ नहीं चाहे मरां राद वी अड़ी लावे चैन न देवे मैं नू एक शेन मैं जियों रिक्षा खिचन वाला जिस दे दो में पासे रिक्षे दे बंब पच्छी जान दे सदा हुझ के खावे ते रिक्षा जिस दे अग्गे मैं सदा लेहां जुट्या हर लंग दे दिन नाल बदेरे पारा ये बहुत देरदी गल है पर मैं नू ए एनी साफते सबस्ट तरह याद है के अजे कल ही वप्री होगी। मैं इस बरे एक कवता भी लिखी है पर एथे फिर इसनू याद किते बिनन नहीं रह सकता। चूट्तों पड़ाई खतम कीती ते मेरियां कवतामा दे दास संग्रैश अप गये। उना विच्चो एकनू राज की इनाम भी मिल गया। मैं व्याकरा लिया। मतलव की के मैं कवीर सूल हमजातों बण गया। ओधो मेरे दमाग विच फेर अपने पेंड़ जान दी आई। सारा सारा दिन मैं उना थामा उते कोमदा रेंदा जिनानू अपने बचपन तो जानदा सां। उनाई चिटाना वल उनाई गुफामा वल देखदा हुया। मैं लोका नल गल्लां करदा, नदियां दी बुडबुड सुनदा, ते कबरस्तान विच चुप करके बैठा रेंद ते फेर खेतान दे बिच्चों दी तुरदा बापस आ जानदा। अमरीका विच फोर्ड दे कार खाने विच मैं अजमाईशी टिल्ले नू देख्या, जिस उत्ते त्यार कारानू पर ख्या जानदा सी। लेककली इस तरह दा अजमाईशी टिल्ला ओ थां हुनी चाहिए दी जित्ते उ पैदा हुया सी। जान उस तो काफी चरपे लां तो मेरे बारे गलां कर रहें या सन। मैंनू ने पता। एकदम मेरे कन्नी एक औरती आवाज पे जदों उकादी मुठी परके अपने मत्थे तो पसीना पूंज रही सी। जे तुसी मैंनू पुछो के मैं सब तो बद कीच ओं दी हां तम मैं क कहांगी मैंनू रसूल हमजातोगदा बेफिकर देल ते सौखा जीवन देओ। तेरा ख्याल है कि रसूल दे देल दी था पनीर दा टोटा पया जिडा कदी नी दुखदा। मेरी एक रिष्देदार औरत ने मेरी हक विच गल कीती। हो सकद है इंज ना होगे। पर उसनू खेतां विच गोड़ी नहीं करनी पैन दी। सांजे फारम दी कंटी उसनू कामले नहीं बलों दी ना ही ए दस दी है कि उसनू कदो रोटी खानी चाही दी है। उसनू नहीं पता के द्याडी ती तनखाद मतलब की हुन दै। इसनू किमे हिसाब लाया जान दै। ते सांजे इसले की मिल दै। ओ ता बस लिखना जान दै। त्रेन ब्रेन, तराली बाली, देगीर दांगर। उसनू फिकर किस चीज बारे हुनाए। उसने दिलनू कादेली दर्थ पास नहीं कर सकती। चंगी औरत मैं उसनू अपने काम बारे केमे दसां। अपनी कालना दे नरंतर ते बोजल होन बारे केमे दसां। उदास सोचा मच डुब्बा, मैं खेतां तो पैंड आ गया। पैंड दी गोदे कान विस बज़ुर्ग ठंडे पत्थरा नू निग्गा कर रहे सन। ते जुमेन बारे, ओंदी फसल बारे, पहाडां ते चार गाहां बारे, बिमारियां ते जड़ी बोटियां बारे, ते अपने पेंड दे बीते बारे, शांती नर गलना कर रहे सन। मैं भी बेचे जार अड़या, दुआ सलाम कीती ते ठंडे पत्थर उते बैठ गया, एक बिजर्ग दे हथ विच उस देंदा अख़वार सी, जिस विच मेरियां केई कवतामा सान। गलबात उना बल मुड़ पे, सुआर हमेशा ही खोशुन्दा है, जदो उस दी कोड़ी दी सिफ्ट किती जन्दी है, मैं वी आस रख रहा सा के मेरे पेंड़गा सी, मेर आज कला विच मैंनू पेला ही इहोजियां तरीफां सोनदा चास पे चुका सी, इस दी था मैं अख़बार बड़े बजर्ग नू एक एंद्या सुनेया, तेरा पेव हमजात कवता लिखदा सी, ते तू उस दा बेटा भी कवता लिखदा है, तू कम कदो करना शुरू जा तू आस रखदें कि तू अपनी सारी जंदगी इमें बता लेंगा कि तेनू रूटी तो पारी कोई चीज ही न चुकड़ी पवे, कवता लिखदा मेरा कम है, मैं जिननी निमरता नार जुआफ दे सकता सा, बिता, मैं कुछ हैरान जरूर हो गया सा, कि गालबात किदर न तू पई है, जे कवता लिखना काम है, ता बेलडपुना की हुंदा है, जे गोणा काम है, ता खुशी ते देलचप परचावा की हुंदेने, जिड़ा गीत गोदा है, उसले एक खुशी दा कारण है, पर जिड़ा लिखदा है, उसले एक कम है, बिना अराम जा नेंद दे, बेना छुटिया दे कम जो कुछ खेट तो अडे ले हन कागज दा वर्का मेरे ले है अखर बीज हन ते कवतामा कनक दे सिटे ए बड़े सोने लफज ने खेट मेरी सकलिया दी छत उत्ते मेरे कोल नहीं आँदे मेननो कम करन ले खेटां तक जाना पैंदा है तेरे गीत तेरे कोल नहीं तो किते भी होमे पामे बिस्तरे विच्ची प्याहों में तेरा हर गीत तेरे बुहे उत्ते दस्तक दे रहा परोना है ते इसलिए हर गीत एक खुशी दा मौका है पर साड़े खेट साड़ा रुजाना जीवन हन इस अंदाज विच बजुर्ग इस बिशे बारे गल्ला करी गए मेरे गीत भी मेरी जिंदगी ने मैं जुआव दिता जे गल है तेरी सारी जिंदगी एक सुदीवी त्योहार है सानु दस्या गया है कि गीत लिखना कला कोशलता दा कम है जे तेरे बिच ए है ता गीत लिखना एक सौक हजा मामला है जे तेरे बिच कला कोशलता नहीं ता ए सचमच काफी मुश्कल कम है सिर्फ इस सूरत बिच कम कोई मदद नहीं करना लगा एथि तुसी गलत हो जिस बंदे विच कला कोशलता का टूंदी है ओ कला नू इस तरह नाड देख सकदा है जिस तरह कोई सौखाजय कम हो भी ओ गीतो गीत टुपूसिया मारदा रेंदा है साधी बोली विच ओ का अकटदा है असली कला कोशलता दे नाड हमेशन जिम्मे वारीदा डूंगा ऐसा सुन्दा है असली कला कोशलता बाड़ा आदमी अपनिया कवता मानू बहुत महत्तपूरण ते मेनत बाड़ा कम समझता है जो कुछ भी गाया जान्दा है वो गीत नहीं हुन्दा, जो कुछ भी सुनाया जाए वो कहाणी नहीं हुन्दी तब फिर सान्नु दास जरा तु किस तरह काम करदाएं ते तेरे काम बेच की मुश्कल है मेरे आसपास चक्कर बिच उबैठे हुई सन बज़र्ग हाडवाहक मैं उनानू अपने काम बरे समझान दी कोशिश कीती पर जल्दी ही मैं समझ गया के मैं उनानू ओ कुछ भी नहीं समझा सकदा जो कुछ मैंनू इनना सिद्धा सद्धा लगदा सी मैं उल्जन बिच पया गया थड़कन लगपया ते आखर चुप हो गया उस दिन गोदे कान बिचले बज़र्गां दा हाथ उत्ते रहा मैं उनानू इन ना दा सक्या के कवता लिखना क्यों मुश्कल है ते कवता लिखन दा इस सारा काम आखर है की ओदों तो लेके कई साल लगए हन पर हुण भी जे कोई मैंनू पुछे तब मेरा नी ख्याल के मैं उसनों सपष्ट लफजमच दस सका के मेरा काम आखर है की एक क्यों मुश्कल है ते दूझे कमा नाड़ों कि में बखरा है जेड़े बाकी लोग करते हन मेरे काम करन दी थां केड़ी है बेशक मेज मेरा काम करन बढ़ा मेज पर ये मेरे सेरदे समे पहाडी रस्ता भी हो सकता है जदों मैं आपड़िया कवदामा बारे सोचदा हा ते शबद ते तुनिया मेरे दमाग विच आध्या हन पर मैं उननों सुट पौंदा हाँ, इथां ओ गड़ी भी हो सकती है, जेड़ी मैंनों किसे दूजे देश लजा रही होंदी है, क्योंकि बिलकुल उस वे ले हो सकता है, नमीक अव्दादा ख्याल मैंनों सुजे, इथां हवाई जहाज, जम मोटर बस, मासकोदा लाल चौंक, द्रियादा कनारा, जंगल, इथों तक कि किसे महत्त पूरन सरकारी अफसरदा स्वागती कमरा भी हो सकता है, मेरे कामकर्ण दी थां, ओ खेत, जिड़ा मैं बौंदा ते कट दा हां, तर्ति उते किते भी, ते हर थां हो सकती है, मैं कदों कम कर दा हां, स्वेर वेले जा शाम मेरे कामकर्ण दी द्याडी किड़ी है, छे जा अठ, जा शायद बारा कंटे, जा इस्तों भी ज्यादा, जे इस्तों भी ज्यादा हों दी है, ता मैं संद सुट के अठ कंटे दी द्याडी ले, क्यों नहीं लड़दा? मसला सारा ये है, मैं हर वेले कम कर रहा हुंदा हां, ते एसे तरह करदा आ रहा हां, जदों दा मैंनू जाद है खाने भी ले ते थेटर विच, मीटिंगा मिच ते शिकार खेड दिया, चा भी ले ते नडोए समे, कार चलाओं दिया जा व्याशादी भी ले मेरा कम किस तरह दा है? एही ता सवाल है, जिसला जवाब देना सब तु मुश्कल है कदी-कदी मैंनू लगदा है कि मेरा काम बाकी सब कमा वर्गा है कदी-कदी मैंनू लगदा है एह अपने वर्गा आप है ते इस दे तोलना केसे भी होर काम नाल नहीं किती जा सकती जिड़ा दुनिया दे लोग कर दे हन कदी-कदी मैंनू लगदा है कि मेरे आले-द्वाले सारे काम कर रहे हन ते मैं मुफ्त खोरी कर दा फिर दा हन कदी-कदी मैंनू लगदा है कि मैं एकला काम कर रहा है जदके बाकी सारे मेरे मुकाबले हुते बेले पैफिर देने पंची अली किन्ना सोखा है सारी उमर ओ एककोई गीत गौंदे रहें देने जिड़ा उना अपने माप्यां तो सिख्या हुंदा है द्रियाले किन्ना सोखा है हजारा साल ओ छांचांदा एककोई गीत गौंदा रहेंदा है पर मैं मेरे लिए जरूरी है कि मैं अपनी संखेप जे जिन्दगी विच इन्ने को गीत रच जमा जिड़े बहुत बहुत सल्दा ले काफी हूँदा जिस आदमी ने पहली वारी हालबोना शुरू कीता सी उसले जमीन दे निक्के जा टोटे उत्ते भी हालबोना सच मुच मुश्कल होवेगा पहले आदमी नो गीत लिखना भी उन्नाई मुश्कल लगदा होवेगा पर एको जमीन नो जदो हजार आदमी वा चुक दे हन ता एक हजार पहले बंदे ले एक किते ज्यादा सौखा होंदा है तुझे बासे जदो हजार बंदे कवतामा लिख चुक दे हन ता एक हजार पहले बंदे ले कवता लिखना पूर भी उखा होंदा है तावी हडवाहक नू मैं कहांगा हाँ एक तरानाल मेरा कम तेरे वर्गा है इसले किरपा करके मैंनू वेलड ना समझ जेसदी जिन्दगी एक सार शोगल ते मान परचावेदी लड़ी होगे तेरे वांग ही मैं अपने खेत बारे सोच देयां लंबिया राता नू जगराते कटे हन तू अपने स्याडा ले चंगे तो चंगा बीज चोणदाएं मैं अपने अतोका ले चंगे तो चंगे शब्द चोणदी कोशिश करता हाँ हजारा मिच्चों मैं एक लवज चोणदा है मेरा वी अपना जमीन दा टोटा है पहलियां कोमपलां फुटण उत्ते मैंनों मी खुशि हुं दी है ते मैं वी अपनी मेनत दे फाड टकठे करता हाँ में नू अपनी तरादी वाही ते अपनी तरादी गुडाई करनी पैंदी है ते मेरे खेत वेच फालतू जंगली बूटियां भी हन जिना तो शुटकारा पोना जुरूरी होंदा है चंगे तो पैड़े वीजनू मशीन नाड़ भी नखेड़ना मुश्कल होंदा है पर लुडीन दे चंगे ते सेतमंद लफजां तो अन लुडीन दे लफजां नू बख करना किते जादा मुश्कल होंदा है तो अपना खेत गड़यां तों, कोरे तों, सोके तों बचाकी रख़दा है मैं नू ऐसे गीत रचने पैंदे हन, जेड़े दुश्मन समेदा वार चल सकंगे मैं ऐसे गीत रचने चौनदा हन, जेड़े सदियां तक जियोंदे रहनगे मेरी फसल नू नुक्सान पचौन बाड़ियां ची जावी हन, तेला, टिड़ी दल, तेचुए जेड़े मेरी फसल नू नुक्सान पचा सकदे, सगो तवा भी कर सकदे हन, जा इसनो इनना खराब कर सकदे हन, के खान दे योग ना रहे इस्तो इलावा, मेरे जंगली चूहे, तेरियां चूहें ते गालड़ा नाड़ों बडे रे, ते वदे रे, हानी कार खान, ते उना दे खिलाफ लडाई करनी ज्यादा मुश्कल, ते कदी-कदी बिलकुल व्यर्थ हन दी है अग बडे, तुमा बल खान्दा उपर जावे, पर जे तेड होवे कांद विच सुई जिन्नी वी, तब बरफाननी हवा अंदर तो समारी आवे, कर देवे कार्याख, अग बडे किन्नी वी कदी-कदी इंज होवे, मेरियां नजमान आडवी, उनना दी गर्मी ले, तारां मैं मुल पारी, कुझ टिल्ले रह गये शब्दां चों, तो कांच आके, ठंडी हवा वस जक कर देवे, कवता सारी फिर मेन्वो अपनी किर्द दे फड् l Gillोक ओनो देने पैंदे हन, ताके दागस्तान देवी, तो बाकी दुनिया देवी लोग उनना दा स्वाद देख सकन, जान सकन क्यो किन्ने मिठ ते किन्ने कौडे हन, ते उनना दा खास स्वाद की है, एह ओर किसे फड्द स्वाद वर नहीं होना चाहिदा। ताक के थां सरकरन दी कोशिश करां ता मैं आखरी वारी खिचनले सारा जोर एकठा करदा हां ते एहो जा समय में नू पिता जी दी दिती चड़क याद आ जान दी है ख्याल नार रसूल परीदा गड़ा ना कोट देनी फसल हर साल बखरी हुं दी है एक साल फसल इनी हुं दी है के सांबया नहीं सांबी जान दी अगले तेन साल हो सकदा है कुछ भी न होगे मेरे नार भी एसे तरह हुं दा है मेरा काम हमेशा एको तरह नहीं चलदा मैं खाद पौन दा हां हाड बौन दा हां ते चंगे बीज बीज दा हां, फिर भी कनक नहीं पैदा हुंदी, मैंनो अनुआदवाल मुणना पैंदा है, ते कितों अस्टेलिया तों जा कनेड़ा तो जाके कनक ख्रेदरी पैंदी है, जदो मेरी कवता दी लाट नीमी होके बढ़ रही हुंदी है, तो कोई भी बलन, ठो तो संतरल मेरी मदद नहीं कर सकदा, ते कवतामा मेरी आत्मा तो बैके कागज उत्ते ओन तो इनकार कर देंदी हन। की किता जा सकदा है, ज़े हर महिमते, हर कामदा अंत सुखामा होवे, तो सारे ही बड़े खोशोंगे, ज़े तरती हर साल पर पूर फसल देंदी रहंदी, तो कोई भी पुखाना रहंदा, ज़े कागज उत्ते लिखे गए सारे लफज गीत पैदा कर देंदे, तो लोक सदारन वागत तक वेच गल्ला करनियां बंद कर देंदे, ते सिर्फ गोंदे ही रहंदे, पर गीत रचना कोई सोखा कम नहीं, मैंनू दागस्तान, जार्जिय अर्मेनिया, ते बुलगारिया दे शराब बुनाण बाड़े कार खाने, ते पिलसेन दा बियर बुनाण बाड़ा कार खाना देखन दा मौका मिलिया है, मेरे उते प्रवाब एब्या के कवियां ते शराब बुनाण बाड़ेयां वेच बड़ा कुछ संजा है, उना दिया आपनियां नफासतां ते पेत हुंदी हन शराब बांग कवतामा नो भी आत्मा विच खमीर चाड़ना ते पकड़ना पेंदा है चंगी कवता विच कोई रहासमी ताकत हुंदी है जिरी नशा दिन दी ते दिलनों खुश कर दी है इस पक्षों शराब ते कवता विच बड़ी सांज है जिस पहाड़ी आउल विच शराब दी दकान हुंदी है अक्सर उत्थे शराब दे ड्रमाना लद्धी लारी ओंदी है ओ एक ड्रम इस आउल विच दूजा ड्रम दूजी आउल विच देई जांदी है इस तरह नाल ड्राइवर वोई नाक सकतों पहाड़ी पिंड़ा ले शराब लेके ओंदी हैं लारी देख दिया ही नौजवान देखानों बेवास्ता ते अराम नाल पर विच ओं बेसबरी नाल परे हुए आउल दे सब कोन्या तों दुकान नावल आजांदी हैं ओ ड्रामनों इस तरह की एरलेंदी हैं जिस तरह पेड़ां गडरिये वलों चट्टन ले रखे गई लोन दी डड़ीनों की एरलेंदी हैं ज़दों शराब कडे बिच उल्टाई जान दी है ता इसना स्वाद देख जान दा है मा यूसी दिया कूक कां हवा विच गूंज दिया हन ये शराब है ये तब बिलकुल पाणी है सिद्ध द्रिया तो आया है बेचन बड़ा ये हुजी शराब आप ही पील वे मैं क्यों पी मा दुकानदार अपने हक विच कहनदा है तुसी खोद लारी नू ओंदयां ते ड्रम लौंदयां देख्या है तुसी सगो लौन बिच मदद भी किती सी मैं की कर सकदा है मैं ता उही वेचना है जो ड्रम बिच ओंदा है तो अनू नई पसांद ता ना खरीदो सची का ले है के बखो वखरे इलाकिया नू शिराब पे जन तो पहला शेहर दे गुदाम दा मैनेजर हर ड्रम बिच ओंद थोड़ी थोड़ी शिराब कड लेंदा है ते ए कमी पाणी नड पूरी कर देंदा है उत्थे उना नू ए भी मिल जाए ता उ अपने आपनो खुश किस्मत समझनगे ए हो कम पिंड़ा नू ड्रम पे जन तो पहला पेंडू गुदाम दा मैनेजर करता है पेंडू बंदिया ले ए बथेरी चंगी है उस सूचदा है फिर रस्ते बिच दो-चार लिटर ड्राइवर ते लद्दन वाड़े भी कर देंदे हन जरा अपने आपनो गर्म करन ले ते लम्मे सफर नो छोटा करन ले ओ ड्रम्मा नो फिर किसे पहाड़ी चश्मेतों जान राविच पेंदी किसे नदीतों साफ बलौरी पाणी नाड़ पर देंदे हन अखीर उत्ते जो कुछ पुझदा है उसनो तुसी पाणी नाड़ पतली कीती श्राब समझ लबो जां श्राबनार रंगया पाणी समझ लबो जो मर्जी है समझ लबो एसे तरह कुछ कवतामा पढ़ दियां ए फैसला करना मुश्कल हुन्दा है के उना विच कवता जादा है जांके फूकन गल्ला ए उना सोस्त कवियां दी रचना हुन्दियां हन जिना कोण मेनत करन ले सबर नहीं हुन्दा ज्यादा उचल दी नदी समुंदर तक कट बद ही पहुँच दी है सोस्त हाज जी मक्के तक कट ही पहुजदा है जदो दो मसाफरानों एकको कोडे उते चाड़ना पवे ता उना ले एक दुझे नूँ फणना जरूरी हो जान्दा है कला कोशलता ते मेनत वे एकको कोडे उते चाड़ दियां हन अबु तालब ने कहा सी कला कोशलता ते मेनत वे कवता वे इस तरह एक दुझे दे नाल नाल जाना पेंदा है जेस तरह मियान नाल खंजर जान्दा है अपनी नोट्बुक विच्चों ओदो मैं ज्यादा समा कारनालों बजार वे च गुजारया करदा सा मैं स्कूल जानदा सा ते कवता लिखनी शुरू कर रहा सा पर मैं ना कवता ले ना पढ़न ले ते ना ही करदा काम करन ले टेक के सबरनाल बैठ सक्दा सा मेरे कोडों बहुती देर मंजे उत्ते ना बैठे जान्दा जल्दी ही पासे मारने मैं शुरू कर देन्दा उठ पेन्दा ते जियोई मौका मिल्दा बहर नट जान्दा हुन भी मेरे विच सबर ते टेक के बैठन दी काट है एक दिन मैंनू करदा काम करन ले जा शायद कवता लिखन ले याद नी होन केसी बठा के पिता जी कड़ी पाल ले कमरे बिचो बाहर चले गए जयोई उना दर्वाजे तो बाहर पैरता रहा मैं उठ पया ते बाहर सकलिया दी छत उत्ते जा चड़िया पिता जी ने मैंनू देखिया ते उच्ची सारी मानू कैन लगे मैंनू किल्ली नल लटकदा रस्सा ले आके देई जरा का दे ले रसूलनू कुर्सी नल बननन ले नई ता ओ कदी कोज नहीं कर सकेगा फिर पिता जी शांती नाल ते द्रिटता नाल मैंनू कुर्सी नल बननन लग पै उनाने उंगलादिया गंडा नाल मेरा मथठ कोर्या होन जो को जेते है कागज उत्ते उड़ाद दे उ मेरे अग्गे पै कागजवल इशारा करके बोले जे कोई सानू लेह कानू कदी कदी एज साड़े मेज़ां कुर्ण बन सकदा सेर हो सकदा है कम कर रहा होवे नहीं पी रही शंग्रे उस दे बेटे ते पांच रूबला दी कहानी कोज समा होया खून जाख विच शंग्रे नादा एकतना आड ते काफी सतकार्या जान्दा बन्दा रहन्दा सी उस दा एकको एक बेटा सी जेडा लाड नाड विगड़या होया ते चंचल सुबादा सी शंग्रे चौन्दा सी के उस दा मुंडा पेंड़ दे बाकी सारे लोकां मांग कम करे ते वड़ा होके असली मनुख बने पर पुत्तर दा कामवल जरा भी चुका नहीं सी पियोदे रिष्टेदार ते दोस्त उसनों सुगाता कदी कोड़ा कदी कोट कदी नगदी ते कदी खंजर दे दे के विगाल रहे सन एक दिन ऐसा आया जदो शंग्रे सक्त बिमार हो गया किसे दुवाई ने उस दी राजी होन विच सहायता ना कीती उस दे सारे रिष्टेदार ते दोस्त उस दे मंजे दुबाले एकठे हो गए असी की कर सक देया कि तु राजी हो जाए उना ने उसनों पुछिया सिर्फ एक चीज है जेड़ी मेंनू मुड़ खड़यां कर सकती है पर एक करना तो अड़ेवा स्विच नहीं सानू दास्ता से असी पूरी वाल आमागे जदो मेरा मुंडा मेंनू आप कमाय हुए पांज रूबल दखाएगा ते कहेगा ले बपू इस तेरे ने तमैं राजी हो जा मागा दो दिन मगरू उस दा बेटा आया ते शंग्रेनू उसने पंजान दा नोट दखाया आले बपू मैं अवार खड कोई सु विच गेलियां ठेल के इपैसे कमाये ने पियो ने पैसें बाल देख्या फिर अपने बेटे बाल देख्या ते नोट फड के आगविच सोट देता मुंडा इस तरह सुन मुन होके खडा रेया ओ पीदा पैगया जिस तरह केसे ने उसनू चुपीड का डमारी हो भे पांज रूबल एक चाची ने उसनू दिते सन जेसने शंग्रेदी इच्छा बरे सुन के मुंडे नू मुश्कल तों बाहर कड़न लई मद्द करन्दा फैसला कीता सी कैई दन मगरों नौजवान एक पंज रूबल नोट होर फड़ी आ गया ते अपने पियो नू एक एंद्या होया पेश कीता मैं सडका ब्रोन वाली टोली नल कम कर दिया गुनीव पेंड़ विच एक कमाये ने पेव ने पैसें वाल देखिया ते फिर अपने पुत्तर वाल देखिया उसने नोट नू गुच्छा मुच्छा कीता ते बारी विच्चो बार सुट देता मुंडा बे हर्कत खड़ा रहा ए पैसे पेव दे गोध सातली विचले कुनाक तों आये सन एक वारी फिर पुत्तर अपने पियो कोड आया ते उसनू एक पांज रूबल दा नोट देता पियो ने मुंडेवल ना देखिया उसने नोट फड़िया ते दो टोटे कर देता मुंडा बाजबांग दोटियां उती चप देया ते उना नोट मुड जोड़न दी कोशिश कर लगा मैं पीत्रो वस्क दे अस्तवल इसले नेशा साफ करके इपैसे कमाए के तुँ इना नोट सादे कागजबांग पाड़ के सुट दे में मुंडा चिला के कैन लगा मेरे हत्थानिया गंडा देख हुण में नोजगीन हो गया है के तुँ आप पैसे कमाए ने शंग्रे एकदम खोश हो गया ते राजी हुण लग प्या सचमच ओ जल्दी ही फिर तुर्ण फिर लग प्या हाँ असली कीमत सिर्फ ओसे दी हुंदी है जो तुसी अपनी किर्टनाल कमादे हो कवताली भी शायद एही ठीक है जे तुसी कोई कवताल लिखन उपर आप जान मारी है ता इस दा हर शब्द ते हर विश्राम चिन प्यारा है जे तो अनू इस दा विचार राजांदिया सु मेरा घुवांडी एक सुन्यारा पर्ख वटी नल कर देंदा सी सोने ताम्मे विच निस्तारा तेरी पर्ख वटी दे वाजों हे मेरे पाठक हे से आने मेरिया चतुर दुकां विच केडा सोने तुं ताम्मा पहचाने जे तुसी कोई सचमच स्वादी मच्छी चौँदे हो ता चील उते जाओ ते आप फड़के लियाओ उकाब हावा दे खिलाफ उड़दा है मच्छी चारे पासे नू जानती है कभी जोरदार पावा दी जगड विच आके लिखदा है पामे इस विच खोशी नालो ज्यादा कश्ट ही क्योना होंदा हो वे एहो मतलब है उस कहानी जीड़ी एक बारी अबुतालवने मैंनू सुनाई सी बलखार कम्यारां दी उना दे बरतना दी ते उना दे पैड़े खरीदारां दी कहानी कम्यारां ने अपने पांडे टोक्रिया मेंच रखे टोक्रे अपने खोतियां ते खच्रांदियां पिठाओ ते लद्धे ते चंड़े शेहरनू तोरपए। रस्ते विच उन्हानू कोज पेंडू मुंड़े मिले। जिड़े शरारत करनू ते तुले हुए सन। तुसी दूर चल लेओ कमे आरो। मंडी तक अपने पांडी वेचन। ते नदा मुल किये। छोटे वी-वी कोपे एक दे। ते बढ़े प सारे पंडे खरीद ले। साढ़े पंडियां तो तुसी खोश होगे। कमे आरा ने खच्रानू करांबल मोड़ दियां किया। ए बड़े पक्के बने हुए ने तो अड़े पोत्रे दोत्रे भी एही पंडे वर्तन गे। ओ पेली पहाडी टेसी उते पांच के अराम करनले र उस रा उत्ते एमे नजर दडौन लगे जिसनू तै करके ओ आये सन। अचानक उना दी नजर उना मुण्यावल पई जिनाने उना दे टोंक देते सुन्दर बर्तन खरीदे सन। ओ अजीव मन पर चावे वेच रुज्य होई सन। बर्तनानू खाट दे कंडे उत्ते राखके ओ वी कदम पिछे हटके हर बर्तननू वारी वारी रोडिया नाल नशानना बना रहे सन। जाहर सी के ए वद तो वद बर्तन पनननदा मुकाबला सी। मिट्टी दे बर्तन खडाक नाल टोटदे ते उना दिया चिपरा खाट दे कंडे नाल वाजदियां हेठा नू जान दिय मुडिया नू ए बड़े शुगल वाली चीज लगी से। जिमे के किसे दे होकम नाल ओ एकदम पुड़क के खड़े हो गये ते अपने चाकू घड़दे होई शैताननी कर्ण वाले आवल नठे। की करदे पैयो बदिजात मुडियो ओ चिल्लाए। असी त्वा डेकोड तुसी अपना माल साड़े कोड वेचिया। असी तो अन्नू पूरी कीमत दिती है। ते होणे वर्तन साड़े ने। तो अन्नू की? असी पामे इननू किसे तरह वर्तिये? असी इननू तोड़िये, कारल जाइए, ते पामे साड़कुत्ते ही छड़ जाइए, जो मर्जी है करिये। इनना बर्तना नाल साड़ा वड़ा वास्त है। असी बर्तना तो पहला इननू बणाओनली मिट्टी गुन्नी, ते एक आम मेनत मंगदा सी। फिर असी दिल लाके इनननू डोलया के लोक साड़ी केरतनू सलोन। असी सोचिया के ए दूज्ये लोकानू खुशी दे के तुसी एक वेच अपने प्रोणे नू बूजा पेश करोगे। किसे दूज्ये वेच पहाडी नदीदा ठंडा पानी रखोगे। ते तीज्ये वेच खूब सूरत फोल लाओगे। इसदी था तुसा बेशर्म लोकाने इनना नू टोटे टोटे कर देता है। साड़ा काम साड़ी कालना ते साड़े सुपने खाट दे कंडे उत्ते राक के उड़ा देते ने तुसी। तुसी साड़े बरतनों ओसे तरह पत्थर मारे ने जिस तरह बेवकूफ बच्चे खूब सूरत गीत गौण बाले पान्चिया नू वट्टे मार देने। कुमे आराने बचे ब गुसे नू समझ जाएगा। इना लफजानाल अबु तालब ने अपनी कहानी खतम कीती। पर मैंनू फिर याद आगे जिस दन मैं दूर जपान बेच मोत्तिया ले टुबिया लोंधिया कुडिया नू देखता बैठा होया सा। मजबूत खूबसूरत जवान शरीर गे समंदर दी तै तक पोज दे। ओथे फट दे फेफडिया नाल कुडिया किसे तरा कुछ सिप्पिया कड के अपने लकानाल लटक दे चोडिया मेंच पालें दिया। उन्हानों हजारा सिप्पिया खोलणिया पैंदिया ता कि ते उन्हान दी खुश किसमती नू कोई पी निकल दी जिस विच मोती हूंदा। गुदरती मोतीया दा एक हार बनाउन ले किन्या टुबिया लोणिया पैंदिया हन, किन्या सिप्पिया कड की लोणिया पैंदिया हन। परलोकां दी रुजाना गलबात दी बुली दे सारे शब्दा मिचूं चुण के गीत दा हार कोई इस तो सोखा है सारे सदारन शब्द कटनामा पावनामा जीवन देत जर्बे ये भी एक सागर है जित्थे सिप्यां खोव खिल्डरियां पन्याहन पर उस सागर्दियां रहास में कटनामा दी लगातार खोज कर दियां मोती लबन ले टुब्बी लोण बालेनू किन्नी ज्यादा का लणा करनी पेंदी है ये ऐसा कम है जिस उत्थे उसनू अपनी सारी जोगता सबर, सेत ते सैन शक्ती लोणी पेंदी है इसले नसीब भी चाई देहन मोती कड़न बालेयां दा सबर कुबाची सन्यारियां बनो चांदी उत्ते मीनाकारी करनवेली दा सबर इस सब कुझ दा कला कौशलता नाल सुबंध है इस सारा कुझ है कला कौशलता जमा मेनत तांके हो सके कवता मेरी चिर जीवी कदी रुखा कदी खुश दिल दोस्तो मेहा सेखदा कुबाची सैन्शक्ती ते उच्चे म्यार नबोना जो गुण हन्दा है आउल्दे माहर कारी गरांदा निजम जेडे हर परवत्वासी जानदा है कुडी दा ओदों तक व्या ना करो जाद तक ओ बालग ना हो जाए अपने वाट ना उतारो जदों तक तुसी धर्यादे कंडे तक ना पोज़ जाओ हांडी ओ बल्णी ना तरो जदों तक ओ पंची अजे जंगल वेच अनफुंडिया पिया है जेडा तुसी पकोना है सलेटी लूम्बडी उसे शिकारी दी नहीं हुंदी जिसने इसनों देख्या हुंदा है सबों उसे शिकारी दी हुंदी है जीडा इसनों फल देंदा है एक याद मैं सचमच हेटली कहाणी नहीं दसना चौँदा क्योंके एक कोई मेरे पले विच नहीं जान दी पर कोई गल नहीं एक बारी कहाणी शुरू हो जाए ता लफजा नू रोक के नहीं रख्या जा सकदा कोई अजीव गल नहीं के पहाडा में चकेंदी ने जे तुसी लक तक पाणी बिच जा चुके हो ता गाल तक भी जा सकदे हो ते जे बोरी खोल ही लेई है ता उस बिचलियां सार यां चीज़ां छंड मारो मैं इक कताव कदेदी खतम कर चुका होंदा जे मैं मूर्खावडा कार्णामा ना कर बैठ दा जिस बारी मैं होण दसन लगा हाँ मेरी आदत है कि एक बारी जदो मैं कताब शुरू कर लेंदा हाँ ता इस दा खरड़ा सफर वे ले अपने नाल चुकी फिरता हाँ इस तरहां मेरे खरड़े बखो वखरे देशा मेंच मेरे नाल लम्मे सफरां उते जानते रहे ने इस दे मेरे अपने कारण हन यकीनन कोई सवेर ऐसी ज़रूर होंदी है जदो मेरे ले कर्ण जोगा और कुछ नहीं हुनदा ते मैं खरड़ा लेके अपने कमरे बिच बैठ सकदा हाँ इस बारे मुड के सोच सकदा हाँ जान कोई सफा लेख सकदा हाँ एक किताब भी मेरे नाल सागरां महा सागरां ते महा दीपां दा गेड़ा ला चुकी है एक वरी ब्रसल्स तो आउंद्या मैं मास्कवा होटल बिच रोकिया जित्थे मैंनों सत्तमी मंजल उत्ते एक कमरा दिता गया सी इत्थे मैं दस दिमा कि मास्कवा मेरे लिए निरा होटल नहीं इस ज्यादा मेरे लिए दुजा कर है जे मैं ओ सारे साल गिना जदो तो मैं लेख खां ते कामले मैंनों राज्ता ने ओना पेंदा रहा है ता मैं अद्धी जंदगी इत्थे गुजार चुका हां सारे कलर्क, बैरे, ते नौकराणियां मैंनों बड़ी चंगी तरह जान दिया हां ते मैं उना नू जान दा हां ए हकेकत के मैं हमेशा मास्क अबा विच ठैर दा हां मेरे मास्कों विचले दोस्तां तो कोई लूकी शिपी नहीं जिना विच्चों कुछ ऐसे हां जिना ले एक खबर के रिसूल मास्को विच है उसनों मेल्ण और ले सथाई सद्धे दे बराबर है जदों के उना कुण करन ले और कुछ ना होवे इस तो पहला के मैं अपना मुहत तो सका टेली फून दी का अंटी बज़नी शुरू हो जान दी है दर्वाजी उते दस्तेक सुनाई देन लग दी है ते जल्दी ही कमरे बिच ना बैठन ले ना खड़े होण ले कोई था रह जन दी है पामे होटल दा कमरा कोई सकलिया नहीं हुंदा तावी यसी परवतवासी अपनिया प्रातन रस्मावल बफादार रेंदिया अपने प्राणे दा ना नहीं पुछ दे जदो तक तीज़ा देन ना हो जाए पर क्योंके तेन देन कोई भी नहीं रुक दा इसलिए मैंनू उना लोकां बिच्चों कैया दे नावादा कदी पताने लग दा जेडे मैंनू मिलन आँदे हन सो एक बारी ब्रसल्स तो बापस हो दिया मैं सदारन बांग मासकवा बेच रुक्या होया सा ते सदारन बांग ही मेरे कमरे बेच पीड जमा होई होई सी कुझ मेरी बापची उत्ते मेनू बदाई देन ले आए होई सान ते कुझ दागिस्तान ले मेरे चंगे सफर दी कामना करन आए होई सान ते कुझ एम ही आए होई सान कुझ नू सद्धा दता गया होया सी कुझ लोक बिना सद्धे दे ही आ गय सान कुझ एकना दियां असी तारीफां कर दे ते हल्ले गुले नाल उना दे नाम दा जाम पिंदे जदके दूजियानू असी उच्ची उच्ची नेंद दे जो के उना दे नाम दा जाम पिंदा हूर भी ज़ादा कारण सी असी गल्ला करदे रहे ते पिंदे रहे असी हस दे रहे ते पिंदे रहे असे गीत गौदे रहे ते पींदे रहे जे मेज जा मंजे हेठा गिलियां लकणा तोखरियां होंदियां ताँ भी कमरे बिच एनना तुमाना होंदा अबु तालब कहा करदा सी कि तेन चीज़ां ने उसनों बुड़ा कर देता है पहले गल आखरी प्रोने दी इंतजार ने जद के बाकी सारे एकठे हो चुके होंदिया अपनी बीवी वलों लाए गए मेज उत्ते इस उडीक बिच बैठन ने के मुंड़ा बापस आजावे जिसनों बोध का दी बोधल लैन पेज्या होया है तीजी इस गल दी उडीक करनने के आखरी प्रोना जा लबे बाकी दे जा चुके हन पर ए प्रोना जिसने सारी चाम एक लफज नहीं फुटिया होंदा एक दम दर्वाजे को जा रुकदा है ते इस तरह गल्लांकरन लग पेंदा है जिमें के उसने अपने चोप्रेंड दे स कोई नाम नहीं ले रहा पामे तुसी थक्के होए हो पामे अपनिया नीदनाल पारिया हो या अखानों खोल की रखना किन्ना मुश्कल होगे तो आनों उस दी बढ़बढ सौननी पेंदी है तुसी उस दी हर गल्लनाल सेमत होन दी कुशिश कर दे हो इस आस विच कि उसने ग जल्ला मुख जान गिया ते ओ चला जाएगा पर तुसी उस ले होर बोलन दी प्रेरना बन दे हो उस खास शाम नों जिस बारे में तुनों दसन लगा हां ते जिसता अंत मेरे ले इनना पैडा होया मेरे कोटल बिच इस तरह दा एक प्रणा आया होया सी दूज्यां दे जान तो पिछों भी ओ रुकिया रहा मेनू चंबड़या होया उस सिगरट दे टोटे सारे कमरे बिच खलारी जाए पर दियानू कुर्सिया दिया पिठानू मेरे सूट केशनू ते मेज उते पै कागजानू अपणिया सिगरटां बजाण नहीं परती जाए पहला उसने मेरिया सिफता कीती है ते मैं उसनाल सहमत हो गया फिर उसने अपनिया सिफता कीती है ते मैं उसनाल सहमत हो गया फिर उसने अपनी पतनी दिया सिफता करनी शुरू कीती है ते उत्थे भी मैं उसनाल सहमत हो गया अखीर विच उसने मेंनू गाडां कड़निया ते मेरे बारे हर तरां दी वाहियात बुखवास करने शुरू करते थी ते तां भी मैं उसनाल सैमत हो गया होणो अपने बारे ते अपनी बीवी बारे बुखवास चुरू करेगा मैं पैपीत होए होए ने सोचिया पर जदों ओ इस लुकते उते पुझा जित्थे जाके उस उपर सौन दी अमिट इच्छा तारी हो गई ते ओ अपने कमरे बालनू उठ नठा बेशक उसने अगले दिन फिर कमरे बिच ओन दा वादा कीता मता उस दा जाना किते मेरे लिए एमें तकलीफ देना होगे केंदे ने कि परोणा सब पास्यां तो सूना लगदा है पर सब तो सूना वो पेठवलू देख्यां लगदा है एक अहावत मेंनू इस तो पहला कदी नेसी नेटों कमी लगई मेरे वापस जारे परोणे दी पेठ मेंनू बड़ी शांदर लगई चलो तावी सोखाई शुटकारा हो गया अज शामदियां सब मसीवतां खत्म होन्यां ते होन मैं अराम नाल सौन सकता हाँ मैं जल्दी नाल दर्वाजे दी चिटकनी अडाई ते बिस्त्री बिच जा वड़ेया मैंनू एक दम नीद आगी जेस तरह बाहर बारिश पैरे होगे ते निग्गे बुर्के हेट बंदेनू आ जान्दी है मैंनू सुपना आया कि मैं सच मच किसे केम्प फायर नेड़े बुर्के हेटा प्याहा जिस दुवाले कुछ गडरिये बैठे होई हन ओ आग बिच लकना पाई जान्दे हन ते तुएनाल मेरियां अक्खा मिच्चो पानी वेहन लग पेंदा है ते नाकनू खुर कोहन लग पेंदी है फिर इंज लगा जिस तरह मैं बेकरी बेच होमा जित्थे बड़ी गर्मी ते सड़ी हुई रोटी दी वाशना आ रही है फिर द्रिश बदलिया ते मैं दोस्ता नाल पेंड बेच पेकने कमना रहा हां ते असी कुझ चंगी वाशना बड़े कबाब पुन रहे हां मैं अक्खा मिच असैत और उत्ते सरदे दर्दनाल उठया मैं बिस्तरे बिचों पुड़के उठ खड़ा हुया पर मेरी नजरी कुझ ना आया क्योंकि हवा संग्णे तुएनाल परीपेई सी कमरे दे दूजे सिरे उत्ते दर्वाजे दे लेड़े मैंनू कुझ लाटाजिया देस्तिया लगिया उना वल दौड के जान देया मैं देख्या के मेरे सूट केस्तिया तोखदिया चंगे आडिया हने रे वेच जम करेया हन इस उत्ते दोनिया दे कुछ चंगे ते चंगे होटला दे लेवल लगे हुई सान किन्ने देश असी एक अठे आने को मेशन ते किन्ने चुंगी खानेया तो सुखी सान दी निकलाई सान यकीनन इस विच कदी भी कोई ऐसी चीज नहीं सी हुई पर जिमे के तो अनू पता ही है बोध का दी एक बोतल जा दोस्ता नो स्वाद खौण ले बदेश शां तो नाल लेंदा सिगरटां दा एक फाल्तू पैकेट चंगी अफसरा दी नराजगी दा कारण बन सकदा है मेरा सूटकेस जेड़ा इन्ने चुंगी खानेया तो बचके निकलाया सी होटल मास्कवा दे शांत कमरे बिच अपने अंतनू आपउंचा मैं इस ती तोखदी रैंद खूदनू काली जी चुक्या नोन बले टब विच सुट्या ती नलका चला देता कमरे बिच तोएदे होर बदड़ छागया मैं पहला ही अपने हाथ सड़वा बेठा सा ते लगदा सी जिस तरह मून भी सेख लगगा है पर कुर्सी अजेबी पैई सी जिस उत्ते सूटकेस प्यासी दरी ते परदे साड रहे सन उस मंजल उत्ते ड्यूटी देन बाड़े नू बलॉंड ले दोड़के मैं टेलीफून तक गया मैं साड रहा हाँ मैं रसीवर चुके चिलाया मेरी मदद ले एकदम बड़ो उसे विले ड्यूटी दे रहे औरत ने सोचिया कि रसूल सिर्फ प्यार दी अगबिचे ही सड़ सकता है जड़ी इस विले उस बल सिद्धी जा रही है ते ओ मामा बर की पचकार दी होई आवाज विच बोली छड़ रसूल सौजा स्वेर तक सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा उफ ए औरतां मैं किन्नी वारी उननों मजाक बेची कहनता होंदा सां कि मैं स्टाड रहा हां ते ओ मेरी उते जिकीन कर ले दिया सां ते मेरी मदद ले आब और दिया सां ते होन मेरी जिन्दगी दा एक को एक मौका सी जद मेरा सच मुच दी आगनाड वाप या सी ते मेरे उते कोई जिकीन नहीं कर रहा सी निडर अगब जौन बारे बांग मैं लाटा नाड एकला लड़ाई लड़ता रहा अखीर मैं कलीन तूं कुर्सी तूं परदे तूं एथों तक के लकरदे फर्षतों भी जिड़ा तो खंड अगप्यासी अगब जा दिती हाँ मैं अगउत्ते काबू पा लिया पर इस तों पहला ये मेरा काफी नुकसान कर चुकी सी मेरा ख्याल है के एस सारा कुछ इत्थों शुरू होया के मेरा मद होश प्रावना मेरे सूटकेस में सेग्रेटां दा तोटा सुट गया सी मेरिया कमीजां ब्रसल्स तोल्यां दियां सुगातां सब कुछ चड़ गया होटर दे प्रवन्दक ने उस सब कासी दी सूची बनाई जो कुछ तबाह हो गया सी कालीन, कुर्सी, परते ते एक चंगी खासी रकम बन गई जित्थों तक मेरा स्वाल है में नुहा सिप्तार जाना प्या मैं अपने पत्नी नुँ टेलीफून कीता ते दस्या के मैं किसे जरूरी कामले इत्थे रुक गया हाँ क्योंकि मैं पहलों ही फैसला नहीं सी कीता के की कम दस्या है इसलिए मैं उसनु मोड़के टेलीफून करन्दा बचल देता हाँ एसी सिगरट दे एकको एकलान ती टोटे दा पाया हुया पोड़ा पर मैं तो अनुह दस्या चौन दा हाँ के सारा कुछ मेरे मुख नुक्सान दे मुकाबले होते कुछ भी नहीं सी सूप केस विच एक खरड़ा सी जिस होते मैं दो साल तो काम कर रहा सा केंदे ने के सब तो बड़ी मच्ची ओ होंदी है जेड़ी होकनू ला की ले जान दी है सब तो चंगा शिकार ओ होंदा है जिसनू तुसी नहीं फ़ाड़ सके होंदे ते सब तो अदभुत औरत ओ होंदी है जेड़ी तो अनू छट गई होंदी है मेरे खरडे दे कैई सफे तवा हो गया सन और मैं सोचदा हां कि ओ मेरे सब तो चंगे सफे सन इस तो वड़ी का ले है कि जेडी मच्छी बच के निकल चुकी हुन दी है ओ कदी मेरी नहीं सी जिसे शिकार नू मैं नहीं फ़र सक्या हुन दा ओ भी कदी मेरा नहीं सी जेडी ओरत मैं नू छड़ के चली गई हुन दी नाई मैं उस दे अपनी हुन दा दावा कर सक्दा पर रोज सड़ चुके सफे मेरे सन मैं उनानू सिर्जया सी, जीवया सी ते उना उपर जान मारी सी उनाले मैं कई रातां उनींदरा चागया कई देन दोख पो गया सी एसे करके खरडे नू पुझे नुकसान नू मैं इना देलनू लाया ते होन तक मैंनू पक्का यकीन है के उना तो मेरी सब तो चंगी किताब बाणी सी मैं एकदम ही सक्खणापन मैसूस करन लगा जिस तरह परियां चुक्के जान तो पिछों खेत लगदा है जा खेत विच रह गई एको एक परी लगदी है मेरे लिए सड़े सफया उपर ले हर लफज बिच मोती बड़ी चमक सी ते हर सतर मेरे लिए गड़े दा हार सी मैं इनना बुझ जा गया सा कि मैं होर दो साल तक सड़े सफया नो मुड़ लेखन दा कम शुरू ना कर सक्या जदो आकर मैं मन बढाई लिया ता मैं मैं महसूस किता कि मैं जकीनन उनने चीज़ा बारे मुड़ की लेख सक्दा हां पर मैं सड़े सफय बहाल नहीं सा कर सक्दा बिल्कुल ओसे तरह ही जिमें किसे पती पत्रीदा प्यारा बच्चा मारे जाए उनना दे होर भी बच्चा हो सक्दा है जिसनों ओ इन नहीं प्यार करनगे पर ए दूज़ा बच्चा होवेगा ओ नहीं जिड़ मर गया है कहनदे ने कि कवता नू पाणी नाल नफरत है कवता मा अग वांग हों दिया हन ते कवता रच्णी सर्ण वांग है बेशे कवता मा नू पाणी वर्गियां नहीं होना चाईदा पर उनना नू उस तरह दी अग तो रबब चाए जिस तरह दी अग नाल होटल दे कमरे विच मेरे खरडे दा वाप्या सी अबु तालव दे कार किमे चोरी होई मैंनों नहीं पता कि किमे होया ते किस ने इस ता मन्सूबा बनाया जा उस दिन अबु तालव दे कार क्यों कोई नहीं सी पर सचाई ये है कि उस दे कार चोरी होगी उस दी ती दी कड़ी एक सोने दी मुंदरी कुझ कन्ना दियां वाडियां ते होर निके मुटे गैने जान्दे रहे जे उना दे फर कोटां बूटां लबासां ते पैसें दी गल नावी करिये तां अबु तालव दी वीवी नू गाश पैगी ते उस दी ती रूंदी रूंदी बेहाल होई होई मंजी उत्ते जाटट थी अबु तालव नाल दे कमरे बेच गया फर शुते बैठ गया ते सुरना बजाण लग पया उस दी बॉट्टी दोड़ी दोड़ी आई तेरा दिल है जा नहीं एहोज़े वेले बजाण डिया है दोड़ के पुलीस कोड़ जा सरकारी बकील कोड़ जा पर असी खुश किसमत हाँ कि मेरे कवतामा सारिया उससेतरा दिया उससेतरा बचिया पखिया ने देख आप है मेरे कागज बिल्कुल उससेतरा जेसतरा हो संद चोरा ने एकनुभी हाथ नहीं लाया बे गादलि रोमा उफ देरे कवतामा किसनु चाहिद इयाने खास करके लाख बोली बिच तेनो कुझ समझनी हो दी जिनानों लोकी कभी कहन दे हन उना बिच भी कई ऐसे लोक हो दे हन जेड़े दूज्यानिया कवतामा चुरानतों छोट और कुझ नहीं कर दे अल्ला दा शुकर है मेरी यां कवतामा नहीं चुरान्या गई या मैं पूरा साल इना उते कम करदा रहा हा जे एक वी कवता गवाच जान दी ता मैंनू सक्त तक का लगदा उनाने मेरा सोरना भी नहीं खड़िया सो मैं क्योंना खोश हो माते इसनू बजामा अबू तालब ने अपने पतनी ते तीदी एक ना सुनी ते अपना सोरना भजाँदा रहा एक कहानी जेडी अफेदी कापी जेवनी मैंनू सुनाई सी एक सोने गर्मिया दे दिन सुलेमान स्ताल्स की अपनी सकलिया दी छात्ते पया अकाश वल देख रहा सी कोई भी सोच सकता सी के सुलिमान सिर्फ अराम कर रहा है उस दी पत्नी ने भी एही सोच्या होवेगा छाट तो ते ओद्यां उबुली खिनकाली त्यार है ते मैं पादिती है आके खाले सुलिमान ने कोई जवाव ना दिता ते उस वल देख्या तक न कोई चेर मगरों आयना मुड के आई खिनकाली ठंडी हो रही है और कडीनों उस दा स्वाद सारा मार्या जाना है सुलिमान हिल्या तक न उस दी पत्नी खाना उपर ले आई ता कि सुलिमान ओथे खा सके क्योंकि उस दा मूड एहुजया ही लगदा सी उस वल खाना रेड़ दी हो यो बोली सुवेर दा तु कुझ ने खा दा खिनकाली खा के देख मैं तेरे ली बनाई है देख किनी चंगी है सुलिमान लोहा लाखा होया पड़क के उठ्या ते आपनी इनना फेकर्द खानबाली पत्नी नो कूख के कैन लगगा तो हमेशन मेरे कामबच दखल दिन दिये पर तू ता एमे उत्थे प्या होया से वेल लई मैं सोच्या नहीं मैं कम कर रहा सा मुड़के न मेनू तंग करी आके ते सच जानो उस दिन सुलिमान ने एक नमी कवता लिखी सो कवी ओधों भी कम कर रहा होंदा है तू चानने तू तारा तू सांग हों में ता जीवन मिठा मिठा तू ना दिसें जीवन कोडा बे सहारा ते पतनी जो उस दी लोग उस दा तारा बेच बरूहा दे जद आ परगट होई फिर आ गई ये कवी देख के चिलाया रब वास्ते करंदे मेंनू कम कोई पिताजी ने मेंनू एक एक हानी सुनाई सी महबदा महान गवया महमूद एक बारी बड़े आदर जोग बंदेदिकार महमान सी होर भी प्रोने सन जिनानू कवी अद्धी रात तक अपने गीत सुना सुना के खुश करदा रहा फिरो सारे सौन्डे चले गए महमूद नू सब तो चंगा महमान कमरा दिता गया उस दे मेजबान ने उस दे कमरे विच बुजूले पाणी दा कड़ा ते तश्तरी रख दिते शुब रातरी कही ते चला गया सुवेर वे ले इस गलों डर्दिया के महमूद के ते सुत्ता ही न रह जाए ते सुवेर दी नमाज दा वक्त लंग जाए उस दे मेजबान ने कमरे विच चा किया उसने देखिया के कवीता बिलकुल सुत्ता ही नहीं सी कली न उते बैठा वो कवता लिख रहा सी ते उसने अत्तों का बुल्ला माच गा रहा सी सुर्गां दे सोल लेता कदी न मैं गामा मेन्नू इस सेवा तों बिनही रहन दियो मेहमूद सुवेर्दी नमाज दा समा हो गय, कवता छड ते नमाज पढ़, मेरी कवता मेरी नमाज है, मेहमूद ने चुवाव दिता सो देख्या, कवी ओधों भी काम कर रहा होंदा है, जदो दोचे नमाज पढ़ रहे होंदे हन, अपनी नोट बुक बिच्चों, हुण में तो अनू किसे अवार कवी वरे कहानी सनौन लगा हां, जिस दा नाम में नहीं दसांगा, मैंने चौदा कि लोग की उसवल उंग्णा क करके हसन, पामे, इमानदारी नाल, आपस विचली गाल है, ओ एसे दा हकदार है, कवी ने व्या करा लिया, व्यादी रस्म खतम होई, ते प्रौने करोंकरी तुर गए, नव दंपती नो एक कमरे बित छट दे होई, जिड़ा इस सुहाग रात ले खास करके त्यार कीता गया सी, दुलहन सुहाग सेज उती लेट गई, ते लाड़े दा इंतिजार करन लगी, ओधर नेंगर अपनी दुलहन को जान दी था, मेज को जा बैठा, ते कवता लिखनी शुरू कर दिती, सारी रात ओ लिखदा रहा, लिखदा रहा, ते सुवेर हून तक उसने प्यार बारे, अपनी दुलहन बारे, ते सुहाग रात बारे कवता खत्म कर ले, की एस तों असी एस टक डिये, ते इस तरह कवी सुहाग रात नों भी कम करदा है, जे मैं इस अवार कवी दी मसालों ते चल्लिया हून दा, ता मैं आज तक दिया, अपनिया कताबा नाड़ों, पंजाग उ ज्यादा कताबा लेख चुका हून दा, पर मैंनों शक है, जे एक कताबा सच्चे दिलों लिखिया गिया हून दिया, जेड़ा भी कोई उस वे ले ले लिखन बैठ चांदा है, जदों उस ती दोलहन उसनों गलवकडी विच लैनली बामा खोल दी है, जेड़ा अपनी महब ती हाजरी बिच भी पैंसल ते कागज लांबे नहीं रख सकदा, वो जरूर दंबी हुवेगा, जेड़ा दूजे आदमी नड़ों दास्या वी गुणा ज्यादा भी लिख देवे, तावी उसनिया कबतामा बेच सुहेर्दता दी काट रहेगी, बेशक बंदे नू काम करन चाहिदा है, एक वारी, एक बड़ा स्याना आदमी द्रक्त हिठा लेट गया, ते उडिकन लगा, कदों सेब आके उसनिया मों वेच डिगदा है, पर कोई न डिगगा, पर मेनतों भी ज्यादा, शायद कला कौशलता नालों भी ज्यादा, कभी नों सुहेर्दता दी लोड ह हुंदी है, सारे लोका ले ते खुद अपने ले सुहेर्दता, कहावत है, बहादर आदमी जा काठी उत्ते हुंदा है, जा जुमेन हेठा, केंदे ने, तर्ती उत्ते सब तो कनौना ते बादसूरत द्रिश केड़ा है, डर नाल कमदा आदमी, ते इस्तों भी ज्यादा कोना ते बादसूरत द्रिश डर नाल कमदा आदमी, शुक्रिया दोस्तों